माताओं ने भारत को एक लोकतांत्रिक देश के रूप में स्थापित किया। लोकतंत्र का मतलब है जहाँ पर जनता का शासन हो और जनता का शासन सुनिश्चित होता है हमारे देश में आयोजित होने वाले चुनाव प्रक्रिया से, है ना। हमारे यहाँ पे इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी है, अप्रत्यक्ष लोकतंत्र है, और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव का आयोजन होना ये एक अप्रत्यक्ष लोकतंत्र का अनिवार्य सिद्धांत है कि हमारे देश में जो भी निर्वाचन हो रही है वो निर्वाचन प्रक्रिया स्वतंत्र होनी चाहिए। तो हम अपने जनप्रतिनिधियों को चुनते हैं और जनप्रतिनिधियों के द्वारा हमारे ऊपर शासन किया जाता है। तो भारतीय संविधान निर्माताओं ने हमारे संविधान में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव के आयोजन करने के लिए, इस विषय को महत्वपूर्ण बनाने के लिए भारतीय संविधान के भाग 15 को जोड़ा और भाग 15 में अनुच्छेद 324 से लेकर के 329 तक जो है कई विषय को सम्मिलित किया। ठीक है, देखिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ये बॉडी है जो कि अपने आप में एक स्वतंत्र निकाय है। जब देश में लोकसभा या विधानसभा के चुनाव होते हैं तब देश में उन विधानसभा चुनावों को संपन्न कराने का काम इस बॉडी का होता है और ये एक संवैधानिक संस्था और स्वायत्त निकाय है। आए दिन इसके ऊपर भी आरोप प्रत्यारोप विभिन्न पार्टियों के द्वारा अपनी फ्रस्ट्रेशंस और चीज़ें निकाली जाती हैं, लेकिन निश्चित तौर पे समझिए कि भारतीय लोकतंत्र का प्रहरी निर्वाचन आयोग ही है, यही डेमोक्रेसी को जिंदा रख सकता है। तो ऐसे में चुनाव स्वतंत्र हो, निष्पक्ष हो, इसके लिए संविधान निर्माताओं ने इसको संवैधानिक बॉडी दिया और इसको स्वायत्तता दी। और जब देश में चुनाव होते हैं उस समय मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लगती है, आचार संहिता लगती है, चुनाव आचार संहिता लगती है तथा संसद द्वारा बहुत सारे कानून बनाए गए हैं जिन कानूनों के माध्यम से इसको शक्ति प्राप्त होती है। तो सबसे पहले आर्टिकल 324 से लेकर के आर्टिकल 324 से लेकर के अनुच्छेद 329 तक, ये कहाँ पे पड़ता है? भाग 15 में। भाग 15 में क्या है ये? निर्वाचन आयोग। निर्वाचन आयोग आर्टिकल 324 में निर्वाचन आयोग को स्टैब्लिश्ड किया गया है। ठीक, तो सबसे इंपॉर्टेंट जो है आपका डेमोक्रेसी के लिए इसी में से एक अनुच्छेद है, अनुच्छेद 326। अनुच्छेद 326 ही देखो, सबसे पहले समझिएगा, अनुच्छेद 326 मताधिकार है। ठीक है, कैसा अधिकार है? मताधिकार कि राज्य के, देखिए मताधिकार को लेकर के आप दो तरीके समझ सकते हैं, चूंकि इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी है हमारे देश में, तो मताधिकार वयस्क मताधिकार के तौर पे इसको रखा गया है। पहले वयस्क मताधिकार में जो उम्र होती थी वो 21 साल थी, बाद में उसको घटा करके 18 साल कर दिया गया है। तो हमारे देश में अनुच्छेद 326 के माध्यम से देश के सभी नागरिकों को लोकसभा तथा राज्य विधानसभा के चुनाव में 18 वर्ष से अधिक आयु के जितने भी मतदाता हैं, जो मतदाता सूची में पंजीकृत हैं, उनको अपना प्रतिनिधि चुनने के लिए वोट देने का अधिकार है। ठीक है, तो आर्टिकल 326 लोकतंत्र का एक स्तंभ है, एक पिलर है, जिस पिलर के माध्यम से देश की जनता अपने प्रतिनिधियों को चुनती है। अब एक चीज और ध्यान रखिएगा, क्या मताधिकार संवैधानिक राइट है या विधिक राइट है? इस पे कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। मताधिकार निश्चित तौर पे संविधान द्वारा प्रदान किया गया है, लेकिन ये एक विधिक राइट है। विधिक राइट क्यों है? क्योंकि कानून बना करके आपके मताधिकार के अधिकारों को रेगुलेट किया गया है, विनियमित किया गया है। यदि आप संवैधानिक राइट होता या आपका फंडामेंटल राइट होता तो निश्चित तौर पे इसको छीने, छीना नहीं जा सकता था, है ना। तो 18 साल से अधिक आयु के लोगों को सबको मताधिकार प्राप्त होगा यह भी तय नहीं है। यदि आप कोई आपराधिक गतिविधि में संलिप्त होते हैं, यदि आप दिवालिया हो जाते हैं, यदि आप पागल हो जाते हैं, तो आप या फिर कोई ऐसी गैर कानूनी गतिविधि करते हैं, राष्ट्र विरोधी गतिविधि में सम्मिलित होते हैं, आप भारत की नागरिकता को त्याग देते हैं, बाहर चले जाते हैं, तो ऐसे में आपके इस अधिकार को छीना भी जा सकता है, खत्म भी किया जा सकता है। तो मताधिकार एक संवैधानिक राइट ना होकर के कैसा राइट है आपका? एक विधिक राइट है। सबसे पहले तो ये आपको समझना है। तो लोकसभा और राज्यों के विधानसभा के चुनाव वयस्क मताधिकार पे होंगे, ये किस आर्टिकल में लिखा हुआ है? अनुच्छेद 326 में। तो ये क्या है आपका? चुनाव का एक क्या है आपका, एक तरीके का आधार स्तंभ है, ठीक है। इसके अलावा संविधान का ये अनुच्छेद 326 देश के सभी नागरिकों को, सभी मतदाताओं को धर्म, नस्ल, जाति, लिंग, चार आधार हैं, धर्म, नस्ल, जाति, लिंग के आधार पर बिना किसी भेदभाव के यह सुनिश्चित करता है कि जनता अपने संवैधानिक संविधान निर्माताओं द्वारा जो लोकतंत्र का आधार बनाया गया उसके आधार पर अपने मताधिकार का प्रयोग कर सके। तो किसी भी व्यक्ति को धर्म के आधार पर वंचित नहीं किया जा सकता मताधिकार से, नस्ल के आधार पर मताधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता, जाति के आधार पर मताधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता कि इस जाति के लोग मताधिकार का प्रयोग करेंगे, इस जाति के नहीं। लिंग के आधार पर पुरुष और महिला दोनों को बराबरी दी गई है कि वो भी मताधिकार का प्रयोग कर सकते हैं। हम अपने देश में राजनीतिक प्रतिनिधि के तौर पे यदि आप अर्हता प्राप्त कर लेते हैं तो आप राजनीतिक प्रतिनिधि के तौर पे देश के मुखिया भी बन सकते हैं, चुनाव भी लड़ सकते हैं, ये भी आपके पास एक पॉलिटिकल राइट है, ठीक है। और आप अपने जनता के प्रतिनिधियों को चुन भी सकते हैं, ये भी आपका एक पॉलिटिकल राइट है। तो आर्टिकल 326 बहुत इंपॉर्टेंट है और एक तरीके से निर्वाचन आयोग के द्वारा कई बार जो है राजनीतिक दलों को ये कहा गया कि जब आप चुनावी वादे करते हैं तो उनको पूरा कीजिए, क्योंकि यदि आप इन वादों को पूरा नहीं करेंगे तो वयस्क मताधिकार क्या हो जाएगा, विफल हो जाएगा, जनता का आपके ऊपर से भरोसा उठ जाएगा।
तो ऐसे में हिंसात्मक वातावरण भी विकसित हो सकता है जिसको हम रोक नहीं सकते हैं फिर, क्योंकि जनता अविश्वास, यही सिविल वार में कन्वर्ट हो जाएगा। तो निर्वाचन आयोग चुनावी प्रक्रिया 326 के इस महत्व को उजागर करता है कि जो भी राजनीतिक दल हैं उनके ऊपर ये कर्तव्य है कि वो अपने यदि मतदाताओं से चाहते हैं कि वो वोटिंग राइट का प्रयोग करें, मताधिकार का प्रयोग करें, तो हमेशा जो भी वादे उनके द्वारा किए जाते हैं उन वादों के लिए वो क्या करें, वादा खिलाफी में ना जाएं। निश्चित तौर पे उनके मताधिकार के प्रयोग के लिए उन्हें हमेशा यदि आप प्रोत्साहित करेंगे तो प्रोत्साहित करने का प्रयास किसके माध्यम से, आर्टिकल 326 को प्रमोट करने को लेकर के होगा, अपने वादों को पूरा करने से होगा। तो ये आर्टिकल 326 है। आप आर्टिकल 326 के बारे में आपको तथ्यात्मक जानकारी होनी चाहिए, आप इसको लिखेंगे। अब इसके साथ ही चूंकि संसद को पावर दिया संविधान निर्माताओं ने कि चुनाव आयोजित कराने को लेकर वो कानून बनाए, तो संसद के द्वारा दो अधिनियम बनाए गए हैं। दो अधिनियम कौन-कौन से हैं मैं एक बार आपको दिखा देता हूं। पहला है जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 और दूसरा है आपका जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951। ये दो अधिनियम बनाए गए हैं। पहला अधिनियम है जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950, ये आपको पता होना चाहिए। ये एक तरीके से चुनाव आयोजित कराने के लिए जो प्रोसेस है, जो प्रक्रिया है, जैसे सीटों का आवंटन करना, लोकसभा और विधानसभा की सीटों का आवंटन करना, पहला पॉइंट इसमें यह है कि जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 क्या करता है कि लोकसभा और विधानसभा की सीटों का आवंटन करना, विधान परिषदों की सीटों का आवंटन करना कि कहां से कौन सा प्रतिनिधि चुना जाएगा, कितनी सीटें होंगी कहां पे, यानी ये परिसीमन की बात करता है 1950 का ये अधिनियम, है ना। तो निर्वाचन क्षेत्रों के लिए ये परिसीमन की क्या प्रक्रियाएं होंगी वो कहां पर दी गई हैं, जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 में। साथ में यह मतदाताओं की योग्यता को भी निर्धारित करता है। इसी के तहत है कि 18 साल का वयस्क मताधिकार, और इसके तहत यह मतदाता सूची को तैयार करता है और जो खाली सीटें होती हैं उनके भरने की प्रक्रियाओं को निर्धारित करने का काम भी इसके तहत दिया गया है जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 के तहत। तो निश्चित तौर पे हमारे देश में जो संसदीय चुनाव होते हैं, विधानसभा चुनाव होते हैं, वहां पर निर्वाचक और प्रतिनिधि इन दोनों के बीच में प्रत्यक्ष संपर्क सुनिश्चित हो सके, निर्वाचन प्रक्रिया में नागरिकों की भागीदारी ज्यादा हो सके, उसके लिए जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 ये भूमिका निभाता है। क्या भूमिका निभाता है कि कैसे किस क्षेत्र में आप वोट डालेंगे, आपका कौन सा प्रतिनिधि होगा, किस क्षेत्र से कौन सा प्रतिनिधि खड़ा होगा, ये सुनिश्चित करने का काम किसका होता है, जनप्रतिनिधित्व 1950 का। क्यों? क्योंकि ये निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन का प्रावधान करता है जिसमें प्रतिनिधियों के द्वारा उस क्षेत्र में। और एक चीज और ध्यान रखिएगा, ये एक प्रोग्रेसिव लॉ है। प्रोग्रेसिव लॉ किस तरीके से, जैसे जैसे देश की आबादी बढ़ रही है वैसे वैसे ये परिसीमन की प्रक्रिया को भी जीवंत बना रहा है कि बढ़ती आबादी भी देश की निर्वाचन प्रक्रिया के साथ संलिप्त हो सके। तो निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन का लगातार पुनरीक्षण करने का काम भी ये अधिनियम जो है इंपावर्ड करता है कि लगातार बढ़ती हुई आबादी को, बढ़ती हुई गतिशील आबादी को भी क्या किया जा सके, देश की निर्वाचन प्रक्रिया के साथ जोड़ा जा सके। ठीक है, तो ये एक तरीके से जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 लोकसभा और राज्यों के विधानसभाओं को या राज्यों को उचित प्रतिनिधित्व प्रदान करने के लिए देश के संघीय ढांचे को भी मजबूती प्रदान करने का प्रयास करता है। तो ये हमारे फेडरल सिस्टम को भी इंपावर्ड करने का काम करता है। ठीक है, तो जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 में क्या-क्या बात दी गई है? पहली बात यह दी गई है कि कैसे जो निर्वाचन क्षेत्र हैं उनके सीटों का आवंटन किया जाएगा, कैसे परिसीमन किया जाएगा और कैसे देश के नागरिकों को मतदाता सूची में जोड़ा जाएगा ताकि वो चुनाव प्रक्रिया के सहभागी बन सकें। ठीक है, तो ये जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 के बारे में आप लिख देंगे, पूछा ही जाता है, ध्यान रखिएगा। अब जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 तो एक तरीके से बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर देता है। वहीं जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951, इसका काम क्या है? इसका काम है कि जब चुनाव आयोजित किया जाएगा तो उस आयोजन के दौरान जो गतिविधियां होंगी, जैसे मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट, चुनाव आचार संहिता तुरंत प्रभावी हो जाना, उसमें कोई भी सदस्य, पहले तो उसकी योग्यताएं अयोग्यताएं क्या होंगी, वो किसी भी तरीके के भ्रष्ट प्रथाओं का आचरण ना कर सके, कोई अपराध ना कर सके, निर्वाचन संबंधी किसी भी विवाद और शंका को समझा जा सके। तो एक तरीके से आपराधिक पृष्ठभूमि वाले व्यक्तियों को प्रतिनिधि बनने से या उनके प्रवेश को प्रतिबंधित करने का प्रयास जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 करता है। यदि किसी भी व्यक्ति को 2 साल से ज्यादा की सजा हो गई तो वो चुनाव नहीं लड़ सकता है। तो यह अधिनियम भारतीय लोकतंत्र को सुचारू रूप से संचालन के लिए महत्वपूर्ण है। क्यों? क्योंकि इसके माध्यम से पहली बात जो निर्वाचन प्रक्रिया उसको अपराध मुक्त करने का प्रयास किया गया है, पहली चीज ये। दूसरा, ये भ्रष्टाचार पे अंकुश लगाता है जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950। कैसे अंकुश लगाता है? प्रत्येक उम्मीदवार को उसकी कितनी परिसंपत्ति है, कितनी देनदारी है, कितना चुनावी खर्च वो करेगा, उसका विवरण सार्वजनिक करने को यह अनिवार्य बनाता है। ठीक है, तो सार्वजनिक निधि के उपयोग और व्यक्तिगत लाभ के लिए शक्ति का दुरुपयोग करने के संबंध में उम्मीदवारों को जवाबदेही और पारदर्शिता सुनिश्चित कराने का काम जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 करता है। ठीक है, तो एक तरीके से चुनाव का जो आधार तैयार करने का काम है 1950 के अधिनियम का है, और चुनाव कराने की प्रक्रिया के दौरान आने वाली जितनी भी चीजें हैं, जैसे बहुत बड़ी समस्याएं, बहुत सारे घोटाले हैं, जैसे बूथ कैप्चरिंग की घटना होती थी, है ना। आज के टाइम में सशस्त्र सेनाएं देश के निर्वाचन को संपादित करती हैं ताकि बूथ कैप्चरिंग, घूसखोरी, शत्रुता को बढ़ावा देना, आप देखते हैं दुश्मनी हो जाती है, एक दूसरे को मारपीट तक दिया जाता है चुनाव में, एक दू-, एक दूसरे से जो है बदला लेने की प्रक्रियाएं भी होती हैं।
तो चाहे बूथ कैप्चरिंग हो, घूसखोरी हो, भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने वाली बहुत सारी जो अन्य प्रक्रियाएं हैं उनको प्रतिबंधित करना और प्रतिबंधित करने के बाद स्व स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव आयोजित करने को लेकर के प्रयास करता है जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950। ठीक है, और ये एक और विषय की बात करता है कि कोई भी राजनीतिक दल चंदा लेने का तभी हकदार होगा जब वो जनप्रतिनिधित्व अधिनियम की धारा उनतीस ए के तहत पंजीकृत होगा। तो ये राजनीतिक दलों का पंजीकरण को भी सुनिश्चित कराता है और राजनीतिक फंडिंग के स्रोतों के बारे में उनको ट्रैक करता है, चुनावी फंडिंग की पारदर्शिता सुनिश्चित कराने का प्रयास करता है, एक ऐसा तंत्र विकसित करने का प्रयास करता है ताकि सभी लोग उससे जुड़ सकें, जुड़ाव महसूस कर सकें। ठीक है, तो संविधान का अनुच्छेद 326, जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950, जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 किसी भी चुनावी प्रक्रिया को कुशल, जवाबदेह बनाने के लिए लगभग लगभग देश के लोकतांत्रिक व्यवस्था को जीवंत बनाए रखने के लिए सबसे अनिवार्य तत्वों में से एक है। और ये देश की चुनावी प्रक्रिया के संपूर्ण पूरे के पूरे प्रोसेस को अधिक व्यवस्थित बनाता है, समावेशी बनाता है और देश के मतदाताओं को इसका सहभागी बना करके देश के निर्वाचन प्रक्रिया को और लोकतंत्र को सुनिश्चित कराने का प्रयास करते हैं तीनों स्तंभ जो मैंने आपको बताया। ठीक है, और इन सब का काम निर्वाचन आयोग के माध्यम से किया जाता है। ठीक है, जिस दिन निर्वाचन आयोग किसी भी राज्य विधानसभा के क्षेत्र या लोकसभा के चुनावों को जो है वो आ, किसी भी तरीके से मतलब जब चुनाव होते हैं, चुनाव के दौरान जब निर्वाचन आयोग के द्वारा उन चुनावों को घोषित किया जाता है, उसी दिन से निर्वाचन आयोग पर्टिकुलर राज्य में या केंद्र में संपूर्ण सत्ता को अपने साथ ले लेता है। जो सरकारें होती हैं वो नाम मात्र की हो जाती हैं और उसके माध्यम से पूरे प्रशासनिक तंत्र को अपने साथ जोड़ करके निर्वाचन आयोग के द्वारा इन सब कार्यों को संपादित कराने का प्रयास किया जाता है। ठीक है, तो ये आपका रहा दो अधिनियम जो महत्वपूर्ण थे और आपका आर्टिकल 326। ठीक है, निर्वाचन आयोग से जुड़ा हुआ सबसे बड़ी विषय वस्तु। तो इसी के माध्यम से लोकतंत्र हमारा आज भी जिंदा है, इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी के संरक्षक के तौर पे ये काम करता है। ठीक है, तो ये रही आपके आज की विषय वस्तु जो हमने पिछले सेशन।